हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में आप जो है vibrate for call setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये vibrate for call setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये साउंड का, साउंड पे आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको साउंड के इस पेज में नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये vibrate for call का। Vibrate for call इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इस बटन को सिलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लू कलर में ऑन हो जाएगा, यानी कि आपकी इस तरीके से vibrate for call setting enable हो जाएगी, ठीक है। अब ये vibrate for call setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना, ठीक है, तो आपका मोबाइल फ़ोन vibrate करेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ vibrate करेगा, आपका फ़ोन जो है रिंग के साथ साथ vibrate भी करेगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है vibrate for call enable करने के बाद इस तरीके से काम करेगी आपके Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ये vibrate for call setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है vibrate for call, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा यहाँ पे टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो आपको नीचे ऑप्शन शो नहीं होगा, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। जब ये नीचे की side vibrate for call option show हो जाता है तो इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे होता क्या है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है इस तरीके से। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।